पंजाब के सदर हैं और गवर्निक फेसल के मेंबर भी तश्रीप लाएं और पंजाब में पाकिस्तान फ्रीटर मोविट के हाले से होने वरिकेश्या और काम्यादियों से आपको अगार करें चनाब जी एम लावी साथ आओज बिल्लाहि मुष्य दौान रर्जीम बिस्मिल्लाहि रर्ह्मान रर्हीम जिनाब सद्र और मुजजद साथियों खवातीन और खजरात असलाम आलएग असलाम सबसे पहले मैं तमाम मुजजद मेर्मानों को तहें दिल से उनका शुक्रिया लाद रखता हूं आप पंजाब के दूर दराज इलाकों से दिश्टी प्लाए हैं और हमें हिजद बख्शी मैं आप सब को खुश्याम दे रहें मुजारिश यह है कि तकरीबन सक्तर साल हो गए पाकिस्तान को मार्जे वजूद में आए और पाकिस्तान के इलेक्शन कमिशन में तकरीबन तीन साथ सियसी जमातें दाइद राज हो चुका हैं तो सवाल के पहला होता है कि एक नई सियसी जमात की क्यों जरूरत रहसी की जबके आजड़ी तीन साथ जमातें इलेक्शन कमिशन में गर्चें तो यह बात अफसोफ से कहनी पड़ती है कि इतनी जमातों के बावजूद जो सियसी जमात को जिस तरह से होना चाहिए यह जो मसल्मा असूल है उसके मुखबूर के मताबए पाकिस्तान के अंदर हमारी जमात से पहले एक जमात भी तमाम बड़ी से बड़ी जमातों को भी चामिल करें तो वो उनमें यार पर दोरा नहीं कर लिए आपको याद होगा अगर बाज लोग बहुत यंग हैं उनने वजुद्वों से सुना होगा कि शुरू में पहले पाकिस्तान का वजूद में आया तो सियासत में मौजज़ लोग और ऐसे लोग सियासत प्रिक थे जो अपने अपने हिलाखों में या नैशनल एवर पर जिनकी एक इज़त थी लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये बड़ी बड़ी किस्पती की बार और ट्रेजिडी है हमारी कि सियासत ऐसे लोगों के हाथों में चली है जिनों ने इसको एक अपने जाती मुफाद के लिए इस्तमाल करने का एक ज़िया बना है और अपनी जाती मुफाद के लिए सियासत करनी दा पूरी यहां कर नौमत कॉणसी है कि अब शरी आत्मि के समझता है कि उसका सियासत की कांवा कि लिए जिसके सामने सियासत की बात की जाती है जो यह कàng एदा है कि हमने वो वैक्यूम को स्प्रेस ऐसे लोगों को एक छोड़ दी और जगा तो कोई खाली नहीं रहती है जगात में को फिल हर सूरत में किसी रही किसी में उसको फिल घजना हुचा अच्छे लोगा ने सियासत से गनारादिशन इफियार करके तो ऐसे लोगों के लिए इस वैक्यूम बना दिया कि जहां कर मतलब के अरुफाद प्रस लोगों ने सियासत में आकर और इस मुल्क को जितना नुक्सान पहुचाया वो आफ सब लोग जान रहे हैं जैसे बहुतरम जमाद साब ने फरमाया कि सोचाए गया कि इस सारे समेरियों में किस तरह से इस मुल्क को दोबारा उस तरफ मुड़ा जा सकता है कि जिस मुगाम पर सोचने के बाद हमारे अबाव और इजदार ने इस मुल्क को बनाया थी तो उसकी बाहर एक सूरत ही है और वो ये है कि एक स्यासी जमाद ऐसी हो जो उन ही असूलों के उपर काम करें जिसका दस्वर जनामे कायज अखिए अजी additions रेम है और उन्ही रसूलों के मताबे हम ने ये जमार बनाई और इस जमार का मकसद यही है कि मुखाद प्रस्ट लोगों की जगह पर ऐसे लोगों को रिप्लेस करना है अजरा है ऐसी शुरवााग को खे नर्फेश हो चुक्ते हैं उन लोगों को कनिक्स करके पॉलिटिक्स में लाना इंटाके जो लोग गसके काबे हो उक्वाद के लिए उनकोर रिप्लेस कर सें लिहाज़ा ऐसे लोगों को तलाश करना आप लोग इसी मकसद के लिए आपको यहां पर दावर दे गई हैं, बुलाया गया है कि आप लोग यह मत समझें, कि यह पॉलिटिक्स की वाया है, यह जी शरी फादमी का काम नहीं अगर आप लोग नहीं अच्छे होंगे, आप जैसे अच्छे लोग नहीं आगे आएंगे, तो हम यह गिलाई करते रहेंगे हमेशा, कि जी मुल्क के साथ यह हो गया, वो हो गया, अपलाँ हो गया, क्योंकि असलिक किसी ने किसी सता पर हम खुद इस चीज़ के बसूरवार है कि हमने जो हगा जगा हमें लेनी चाहिए थी, वो हमने नहीं है, आज की स्यासत, आप देख रहे हैं कि स्टेज के उपर आपर एक ड्रामा बासी, गाली गलोग, और एक दूसरे के रोज तीजीज के उपर आप नजर आप देखते हैं, एक दूसरे के गरे बाहर पकड़े हो जो मुल्की इशूज हैं, जिस मुल्क, जो मुल्कों असल मसाइल दर्वेश हैं, आपका एरिया सिंध से ड्राउट शूरू हो चुका हुआ है, जिसमें पानी जो है, पानी के मसाइल आपके मुल्कों दर्वेश होने वाले हैं, और कुछ वो आप ही रहे हैं, जिसमें पान किसी का उसकी तरह घ्यान नहीं है। पॉपुलेशन आपकी इस साथ कर रही है। कि उसके लिए फुच्छन के लिए आपको पता है तो पता नहीं कि दस साल से भी जाना हो गए किसी ने मर्तम शुमारी नहीं की। जब आपको इस गर में यह नहीं पता कि कितने लोग इस गर में रहते हैं तो उसके लिए एक महमूली सी बात है और अवरत को भी नहीं पता जब देशाम को कितने लोगों ने खानत खाना है तो मैं उसके लिए उतनी रोटी मिनाए। तो यह पॉपुलेशन पे है कि मर्तम शुमारी से हम लोगों को पता चले कि हम मुल्प में इतने लोग है ताक उनके लिए हॉस्पिटर्स उतने का बुझाइश अबादी के इसाफ से उनके स्कूल, उनके कॉलेजिज, सिर्थ के मरापज इस सारे डिपेंट करते हैं इस वारतर के आपकी पॉपुलेशन इतनी है आपको पता है, दस साल से ज़्यदा वजिपका एक किसी में मुद्ब शुमारी के दर बियान नहीं हुए जो हमारे दुश्वन हैं, जिस प्रह से हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं तो ये सारे मसाइल इस हद तक मुल्क को कुरों ने गिर लिया है, अगर हम एक्षटे में नहीं होंगे अगर हम ऐसे लोगों को नहीं जुनें ये मुल्क के अंदर जिनों ने आपके जो पॉर इश्यूस हैं उनको अड्रेस करना है, इस मुल्क के मौमलार को दुरूस करना है तो ये मैं माफी चाहते हैं को कोई बाहर से लोग नहीं आएंगे जो आपके घर को ठीक करेंगे ये हम लोगों कहीं काम है, हमें ये काम करना है और इसी के लिए आज आपको यहां पर जावद दी गई है मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मौमले की सीरियसनेस और इसकी जो ग्रैविटी है उसको महसूस करेंगे और हमारे साथ शाहना में शाहना चल कर अपने अपने अज़़ा में इस सिल्सले का आपको काम भी करना है, दोस्तों को भी साथ मिलाना है और इसको एक तहरीग की शकल में आपके बढ़ाना है इस पाकिस्तान के अंदर हमें एक ऐसी सी जमार्ट को फ्रोग देना है जिसको तमाम मसाइब का अग्राफ भी है जो तमाम मसाइब को हल करने की सलाहियत भी रखती है और जिसको पाकिस्तान में रहने वाले लोगों करता है मैं आपसे बहुत सारी उमीदें और बहुत सारी तवपवाद रखता हूं कि हम इंशालला अपट्छे आगे चलेंगे और इस सफर में हम शाना बशाना इंशालला इंशालला पाकिस्तान को एक ऐसी मन्जिर की तरफ लेकर जाएंगे जिसका खाव काईल आजा मुहम्मद अली जिना ने देखा है बहुत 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 झाल आजाएंगे